नागपुर में हुए हिट एंड रन मामले में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले के बेटे संकेत बावनकुले का नाम आने के बाद राजनीति महाराष्ट्र में गरमाई हुई है। इस पर ज्यादा बातचीत के लिए उद्धव ठाकरे की सेना से नेता आनंद दुबे जी हमारे साथ हैं। दुबे जी, बावनकुले के बेटे संकेत से बाद में पूछताछ की गई, पुलिस के बयान में एक बदलाव देखने मिला, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, पूरे राज्य की जो आज कानून व्यवस्था की स्थिति है वो पूरी तरह से चरमरा गई है, लचर हो गई है। चाहे बावनकुले के पुत्र हों और चाहे कोई छोटा मोटा अपराधी हो, किसी के मन में कानून का भय ही नहीं रहा। आप गाड़ी चला रहे हैं, गाड़ी से किसी को रौंद रहे हैं, एक्सीडेंट कर रहे हैं, आप वहाँ रुक के मानवता तक नहीं दिखा रहे हैं, भागने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि मेरे माई बाप जो मेरे ऊपर बैठे हैं वो मुझे बचा लेंगे। बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, बावनकुले एक बहुत बड़े पद पर बैठे हैं, bjp के एक वरिष्ठ नेता हैं, मंत्री रह चुके हैं, उनके पुत्र को जरा से भी शालीनता, जरा सा भी ऐसा सौहार्दपूर्ण व्यवहार उनके अंदर नहीं है कि अगर मेरी कार से किसी का एक्सीडेंट हुआ है तो मैं वहाँ रुक कर उसकी मलहम पट्टी करवाऊं। भाग रहे हैं वहां से। उसके बाद पुलिस को दबाव बनाया जा रहा है कि पुलिस उनका नाम एफआईआर में न डाले। पहले पुलिस कह रही है कि वो गाड़ी में थे ही नहीं, फिर पुलिस कह रही नहीं वो गाड़ी में थे बट पीछे थे, फिर पुलिस कह रही नहीं वो पीछे थे लेकिन वो ड्रिंक नहीं लिए थे, इसके लिए उनका हमने किसी प्रकार का मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं कर। तो ये सब क्या हो रहा है? ये कुल मिला जुला कर भारतीय जनता पार्टी और महायुति के लोग जब से सरकार में आए हैं पूरी तरह से लापरवाह हो गए हैं, पूरी तरह से अहंकारी हो गए हैं। उन्हें पता चल चुका है कि केंद्र में हमारी सरकार है, राज्य में हमारी सरकार है, हमारा कौन क्या बिगाड़ लेगा। लेकिन इन सब घटनाओं से कानून व्यवस्था के प्रति अविश्वास आता है और हम एक बार राजनीति बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन कानून व्यवस्था के ऊपर कोई अविश्वास करे वो हमें बर्दाश्त नहीं है। एक विपक्ष के नाते हम सरकार से ही मांग करेंगे कि पूरे मामले की आप जांच करवाइए, आपसे नहीं होता तो सीआईडी से बोलिए और भी किसी एजेंसी से बोलिए, लेकिन कम से कम जो बड़े-बड़े पदों पे बैठे लोग हैं वो तो कम से कम जनता के लिए काम करें। अगर वो अपराधीकरण करेंगे तो फिर लोग जाएंगे कहाँ?
पुलिस के इस रवैये पर क्या कहेंगे? गाड़ी में तीन लोग मौजूद थे जिसमें से बावनकुले के बेटे भी थे, लेकिन पुलिस ने बयान दर्ज किया, पुलिस स्टेशन बुलाया उन दो लोगों को, बावनकुले के बेटे को बाद में बुलाया गया।
मैं वही कह रहा हूं ना कि ये राजनीतिक सत्ता की इतनी गुमान क्यों है इन लोगों को? आपके पिताजी बहुत बड़े पद पर हैं तो क्या करेंगे आप? सड़कों पर लोगों को रौंदेंगे, लोगों की हत्या करते फिरेंगे, लोगों को घायल करेंगे? कदापि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो कुल मिला जुला कर ये एक साजिश भी है कि किसी को आप जानबूझ के तो नहीं कुचलना चाहते थे, किसी गाड़ी को टक्कर नहीं मारना चाहते थे, आपने कोई किसी प्रकार का अल्कोहल तो नहीं लिया था, कोई ड्रग्स का सेवन नहीं किया था, आपकी मंशा क्या थी? ये तो सब जांच का विषय है। और जांच करेगा कौन? जांच पुलिस करेगी। पुलिस के सबसे बड़े जो महकमे के सबसे बड़े अधिकारी हैं देवेंद्र फडणवीस जी, वो स्वयं उप मुख्यमंत्री गृह मंत्री हैं और नागपुर से ही आते हैं, और बावनकुले जी उन्हीं की पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं। तो जांच करेगा कौन? हम बार-बार यही कहते हैं कि जिसकी जांच होनी चाहिए वही अगर जांच करेगा तो जिंदगी भर जांच होगी नहीं। तो कुल मिला जुला के पुलिस के ऊपर जरूर कोई बड़ा दबाव है, पुलिस को खुद आकर इसका एक प्रकार से सामना करना चाहिए और पुलिस के साथ हम खड़े हैं। हम हमेशा पुलिस का सम्मान करते हैं क्योंकि यही पुलिस है जिसने कोरोना के संकट समय में हम लोगों को जीवन दिया है। तो पुलिस पर आरोप लगाने से पहले हम सौ बार सोचते हैं, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति तब होती है जब पुलिस पर बैठे लोग, पुलिस के ऊपर जिनकी नजर है, अगर वो लापरवाह हो जाएं, वो उदासीन हो जाएं, तो जनता कहाँ जाए।
दुबे जी, नागपुर के अलावा पुणे की अगर बात करें तो पुणे में मोहन भागवत की तरफ से बयान सामने आया। उन्होंने कहा है कि कुछ तत्व ऐसे हैं देश में जो देश के विकास को रोकना चाहते हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज के काल में भी ऐसा हुआ था, लेकिन धर्म ने उन लोगों को कभी कामयाब नहीं होने दिया। सीधा सीधा जो एक निशाना है वो विपक्ष की तरफ है।
आदरणीय मोहन भागवत जी का निशाना हमें लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के ऊपर है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को कई दिनों से हम देख रहे हैं कि आरएसएस के लोग अपने मुखपत्र के माध्यम से आईना दिखा रहे हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा मूर्ति जिस प्रकार खंडित हुई, जिस प्रकार हम सब अपमानित हुए हैं, पूरा देश शर्मिंदा हुआ है, शायद मोहन भागवत जी भारतीय जनता पार्टी को आईना दिखा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज के समय भी कुछ लोग अहित करना चाहते थे, कुछ लोग आज भी अहित करना चाहते हैं। फिर भी भारतीय जनता पार्टी अगर शर्मिंदा नहीं है, भारतीय जनता पार्टी को एक बार चिंतन नहीं करना पड़ रहा है, तो भारतीय जनता पार्टी इस समय अपने अहंकार में चूर होगी, ऐसा उन्हें लग भी रहा है। अजीत दादा पवार को bjp ने नहीं लेना चाहिए था, अजीत दादा पवार को लेने की वजह से बहुत बड़ा नुकसान bjp को झेलना पड़ा। ये यही मोहन भागवत जी पहले भी कह चुके हैं। मणिपुर में जो हिंसा हो रही है, उस हिंसा में भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार विफल रही है, ये मोहन भागवत जी पहले भी कह चुके हैं। बार बार मोहन भागवत जी भारतीय जनता पार्टी को निशाना साधते हैं, उनको आईना दिखाते हैं, लेकिन ये जो bjp वाले हैं, इनके नेता जेपी नड्डा कहते हैं कि अब हमें आरएसएस की कोई आवश्यकता ही नहीं है, हम बहुत बड़े बन चुके हैं, हम बहुत महान लोग हैं, ये आरएसएस वाले जो हैं ये किसी जमाने में हमारी मदद करते थे, अब इनकी मदद की हमें आवश्यकता नहीं है। तो आदरणीय मोहन भागवत जी, जब आपकी बात bjp नहीं सुनती है तो आप उन्हें नसीहत क्यों देते हैं? ये नसीहत आप अपने पैंसठ लाख आरएसएस के कार्यकर्ताओं को दीजिए, जो जाकर शायद कुछ जनता के बीच में अच्छा काम कर पाएं।
भागवत जी के बयान के अलावा Rahul Gandhi के बयान की चर्चा हो रही है जो उन्होंने वॉशिंगटन में दिया है कि देश भर में सत्तर से ज्यादा जो है ब्यूरोक्रेट्स हैं, लेकिन किस उसमें कोई दलित नहीं है, कोई विशेष जाति का नहीं है। वो लगातार ये बयान शुरुआत से भी देते आ रहे हैं।
देखिए, Rahul Gandhi जी के बयान को तो पहले समझना होगा। Rahul Gandhi जी के बयान के पीछे का मकसद ये है कि जाति जनगणना एक बार हो जाए, कौन सी जाति मुख्य धारा में आने से वंचित रह गई है, उसको मुख्य धारा में लाने की आवश्यकता है। बहुत सारी जातियों के हम लोगों को देखते हैं कि उनकी संख्या तो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी पढ़ाई लिखाई, सामाजिक रूप से, शैक्षणिक रूप से उनकी वंचित की वजह से वो मुख्य धारा में आ नहीं पाते। तो आईएएस, पीसीएस, यूपीएससी, एमपीएससी में वो पहुंच ही नहीं पाते, वो आधार ही नहीं मिल पाता, वो बेसिक फैसिलिटी ही नहीं मिल पाती कि वो वहां तक जाए। तो इसके लिए Rahul Gandhi जी बार-बार कहते हैं, देश में भी कहते हैं, विदेश में भी कहते हैं कि पूरे देश में जो जो छूट गए हैं, वो चाहे किसी भी जाति के हो, उसको जातियों से, धर्म से मत जोड़िए, वो इंसान हो और किसी भी जाति के हों, भारत के नागरिक हों और पिछड़ गए हों तो उनको आगे आना चाहिए। यही Rahul Gandhi जी कह रहे हैं, यही हम लोग भी कह रहे हैं, यही सब लोग कह रहे हैं। इसको बार-बार भारतीय जनता पार्टी ऐसा दिखाना चाहती है कि भाई Rahul Gandhi जी कह रहे हैं कि इस जाति का व्यक्ति इस पद पे क्यों नहीं है, इस धर्म का व्यक्ति इस पद पे क्यों नहीं है। अरे Rahul Gandhi जी क्या कह रहे हैं, Rahul Gandhi जी जो कहना चाह रहे हैं पहले उसे विपक्ष भारतीय जनता पार्टी और उनके लोग समझें। Rahul Gandhi जी कह रहे हैं कि अगर आप ब्राह्मण हैं और आप पिछड़ गए हैं तो आपको भी आगे आना चाहिए, आप दलित समाज से हैं, आप पिछड़ गए हैं तो आपको भी आगे आना चाहिए, आप ओबीसी से हैं, आप एसटी एससी से हैं, आप किसी भी समाज से हैं, पिछड़ गए हैं तो आपको आगे आना चाहिए। और वो तब होगा जब आपकी जाति जनगणना, आपकी संख्या पता चल जाएगी।
लेकिन बीजेपी कह रही है जब यूपीए का काल था तब Rahul Gandhi की तरफ से ये बात कभी नहीं कही गई।
देखिए, ऐसा है कि समय समय पर जाति जनगणना का काम पूरा होता है, लेकिन चूंकि बहुत पेचीदा विषय है, बहुत बड़ा देश है हमारा, 140 करोड़ की आबादी का देश है, तो समय लगता है। लेकिन हमें पूरा विश्वास है कि ये जो केंद्र में बीजेपी की सरकार है, ये भी इसको शायद करना ही वाली हो, लेकिन Rahul Gandhi जी के कहने से शायद जल्दी कर दे, वरना ये सरकार कहेगी कि भैया हम भी तो यही चाहते थे, 10 साल 20 साल हमें भी मौका दीजिए। लेकिन अब 10 साल आपको मौका दिया है, आप या तो अपना रुख बताइए कि हमें नहीं करना है, और या तो बताइए कि हमें करना है। ये जो बीच का ढलमुल रवैया भारतीय जनता पार्टी ने अपनाया हुआ है ना, हम उस बात से निराश हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के बहुत से नेता कहते हैं कि भाई हम इस जाति के हैं, हम इस धर्म के हैं, हम तो पिछड़े वर्ग से हैं, तो जातियां वहां भी हैं, धर्म वहां भी है, लेकिन कहीं कोई मानता है, कहीं कोई नहीं मानता। तो Rahul Gandhi जी के बयान को तोड़ मरोड़ कर भारतीय जनता पार्टी वाले राजनीति करना चाहते हैं, जबकि बहुत सारे ऐसे विषय Rahul Gandhi जी रखते हैं जो सचमुच ज्वलंत विषय होते हैं, देश के आर्थिक सामाजिक स्थिति में फिट बैठते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने कसम खा ली है कि Rahul Gandhi जी को हम किसी भी कीमत पर झूठा साबित करके रहेंगे। भले Rahul Gandhi जी कहते हैं कि सूरज तो पूरब से उगता है, तो बीजेपी कहती है कि अरे Rahul Gandhi जी ने कहा कि सूरज तो पश्चिम से उगता है। तो इतना ज्यादा गलत नैरेटिव बीजेपी वाले फैलाते हैं कि Rahul Gandhi जी की छवि खराब कर देते हैं।
दुबे जी, महाराष्ट्र की राजनीति की बात करें तो दो चीजें देखने मिल रही है। एकनाथ शिंदे की तरफ से 170 के करीब सीटों का प्रस्ताव रखा गया है। दूसरी तरफ जो लाडली बहन योजना है वो लाडली बहन कुटुंब योजना के तौर पर इसको मुख्यमंत्री पेश कर रहे हैं। कैसे देखती है आपकी पार्टी इसको?
ये लाडली बहन योजना पहले कभी रही नहीं।
ये लोक लुभावने वादों का एक पिटारा है जो समय समय पर राजनीतिक दल जैसे एकनाथ शिंदे, अजीत दादा पवार और देवेंद्र फडणवीस जी खोलते आए हैं। और आपको जानकर हैरानी होगी कि यही योजना का लाभ पहले अजीत दादा पवार लेने के चक्कर में लग गए। जगह जगह एडवर्टाइज आने लगा कि अजीत दादा ने हमें ये पैसे भेजे हैं। अजीत दादा, अजीत दादा क्या अपने गांव से लाए हैं, बारामती से वो पैसे लाए हैं? वो पैसे हम लोगों के टैक्स पेयर के पैसे हैं, महाराष्ट्र की तेरह करोड़ जनता के पैसे हैं। फिर जब उनकी किरकिरी हो गई तब bjp वाले कूद गए कि भाई हम भी बहनों को बहुत प्यार करते हैं, योजना हमारी वजह से, देवेंद्र जी की वजह से आई है। जब उनकी किरकिरी शुरू हो गई तब एकनाथ शिंदे जी कूद गए हैं। अब वो कह रहे हैं कि एक करोड़ महिलाओं तक, बहनों तक जाना चाहिए ये योजना लेकर कि हम अपनी बहनों का बहुत आदर करते हैं। अरे अजीत दादा पवार की बहन सुप्रिया ताई हैं, वो अपनी बहन के लिए लाडलापन नहीं दिखा पाए, अपनी बहन के सामने अपनी धर्मपत्नी जी को चुनाव लड़ा दिया इस मंशा से कि बहन को हरा देंगे। ये तो भगवान का आशीर्वाद था कि सुप्रिया ताई जीत गई और उनकी जो षड्यंत्रकारी स्थिति थी वो उजागर हो गई। तो ये लोग किसी के सगे नहीं है, इनको न भाई से प्यार है न बहनों से प्यार है, इनको केवल सत्ता से प्यार है। ये एक करोड़ नहीं पचास करोड़ लोगों के बीच में भी जाएंगे ना तो जनता इनको माफ क्षमा करने वाली नहीं है। महायुति की करारी हार होने वाली है, क्योंकि महाराष्ट्र की बहनों ने ये तय कर दिया है कि हमें तो जो भी पैसा मिलेगा ये महाविकास आघाड़ी की सरकार दे सकती है, क्योंकि मोदी जी ने पंद्रह लाख देने का वादा किया था और पंद्रह सौ रुपए पर आ गए। सोचिए कि कितना गुना का डिफरेंस इनकी कथनी करनी में है। तो मैं नहीं समझता कि एकनाथ शिंदे जी की और अजीत दादा पवार जी की इन बातों से, इन लोक लुभावने वादों से जनता कोई सरोकार रखती होगी। लेकिन चूंकि हम राजनीति में हैं, हम विपक्ष में बैठे हैं, हम आपको उम्मीद जगाते हैं और विश्वास दिलाते हैं कि जब महाविकास आघाड़ी की सरकार आएगी इस पंद्रह सौ रुपए को एक अच्छी खासी सम्मानजनक रकम तक हम लाएंगे और सही मायने में उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में लाडली बहनों का हम सम्मान करेंगे।
सीट शेयरिंग के मसले को कैसे देखते हैं? एकनाथ शिंदे ने सौ से ज्यादा सीटों का प्रस्ताव रखा है।
देखिए, गुलामों को सीट मांगने का अधिकार नहीं होता। एकनाथ शिंदे की कथित शिवसेना, अजीत दादा पवार की कथित राष्ट्रवादी, ये महायुति में मित्र नहीं है, गुलाम है। और इनकी दोनों की पार्टियों को एक प्रकार से bjp ने हाईजेक कर रखा है। ये बोलने की शक्ति नहीं है इनके पास। इनको छोटी-छोटी बातों के लिए दिल्ली भागना पड़ता है और वहां जाकर सलामी देनी पड़ती है। तो दो सौ अट्ठासी में से चालीस पचास एकनाथ शिंदे पा जाए और चालीस पचास अजीत दादा पवार पा जाए तो जानो गंगा नहा लेंगे। इससे ज्यादा उनको मिलने वाला नहीं है। भारतीय जनता पार्टी है, जब तीस वर्ष हमारे साथ रह के हमारे पीठ में छुरा भोंक सकती है तो तीन साल में इनका क्या हालत करेगी ये तो महाराष्ट्र की जनता खुद अभी देखेगी।
दुबे जी, मेरे एक आखिरी सवाल है, जम्मू कश्मीर के चुनाव आ रहे हैं, बीस के करीब सीटों पर आपकी भी पार्टी लड़ रही है। कल पूर्व गृह मंत्री सुशील कुमार शिंदे ने एक बयान दिया कि जब मैं गृह मंत्री था मुझसे यूपीए सरकार ने कहा कि आप कश्मीर जाइए, डल लेक के पास फोटो खिंचाइए, लेकिन उनको क्या पता कि मैं गृह मंत्री होते हुए भी डरा हुआ था, मुझे डर लगता था। इस पर क्या कहेंगे?
जम्मू कश्मीर में कुछ साल पहले तक हालात अच्छे नहीं थे, सबको पता है। उसका एक मुख्य वजह था धारा 370। धारा 370 हटे, ये हमारे सर्वोच्च नेता आदरणीय हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जी का सपना रहा। उस सपने को पूरा करने के लिए एनडीए की सरकार ने 2019 में बिल लाई। उसमें हम कंधे से कंधा मिलाकर महायुति के साथ रहे और एनडीए के साथ रहे। हमने इस उम्मीद में साथ दिया था कि जब धारा 370 हटेगा तो जम्मू कश्मीर की स्थिति बदलेगी, वहां के लोगों के जीवन में खुशियां आएंगी, कश्मीरी पंडित भाई बहन जो वहां से बाहर चले गए हैं वहां स्थापित होंगे, वहां रोजगार आएगा, वहां के आतंकवादी घटने घटनाएं में कमी आएगी। बट आज 2024 में तो ऐसा कुछ हमें दिख नहीं रहा। आज भी वहां आतंकवादी हमले हो रहे हैं, आज भी हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, आज भी हमारे पुलिसकर्मी घायल और शहीद हो रहे हैं, वहां के नागरिक मारे जा रहे हैं।
लेकिन मुद्दा वो नहीं है दुबे जी, मेरा सवाल है सुशील कुमार शिंदे का।
मैं बता रहा हूं कि मैं उसी पे आ रहा हूं कि एक समय था स्थिति बद से बदतर थी, स्थिति में सुधार आए, इसके लिए हम सब ने मनोकामना की और हम सब उसको आगे ले जा रहे हैं, लेकिन पूरी तरह से स्थिति अभी भी बदली नहीं है। तो सुशील कुमार शिंदे जी जो 10 साल पहले कह रहे थे, अगर सुशील कुमार शिंदे जी आज वहां जाएंगे तो 50% तो आज भी स्थिति वैसे ही बनी हुई है। हम चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर का सर्वांगीण विकास हो, पूरी तरह से विकास हो। और बहुत सालों से वहां चुनाव पेंडिंग था, 2019 से 370 हटी, आज हम 24 में आ गए, 5 साल लग गए। आपने एलजी बिठा रखा है वहां, आपने दिल्ली में एलजी बिठा रखा है, जम्मू कश्मीर जहां जहां आप डायरेक्ट सत्ता में नहीं रहते वहां अपने एलजी के थ्रू आप काम करते। तो जम्मू कश्मीर की स्थिति पहले से जरूर सुधरी है, लेकिन पूरी तरह नहीं सुधरी है। जब पूरी तरह सुधर जाएगी तब भारतीय जनता पार्टी इसका श्रेय लेने का अधिकारी है, अन्यथा भारतीय जनता पार्टी के कथनी करनी में अंतर है और वो केवल हर चीज राजनीति को देखती है, राजनीति के चश्मे से सब चीज देखती है। इसका हम समय समय पर विरोध करते हैं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कैमरा पर्सन अनिल पवार के साथ मैं Namrata Dubey, ABP news Mumbai.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.